मुझे एक दूखत खबर आपके साथ साजा करना है बिहार के दिग्यज नेता स्रीमान रगुबर प्रसाद स्थी वे अब हमारे बीच नहीं रहे हैं मैं उनको नमन करता हूँ रगौंज बावो के जाने से बिहार और देश की राजनीती में सुन्य पैदा हुआ जमीन से जुड़ा व्यक्तित्व गरीबी को समझने वाला व्यक्तित्व पुरा जीवन बिहार के संगर्ष में बिताया जिस विचारधारा में वो पले बड़े जीवन भर उसको जीने का उन्होंने प्रयास किया। मैं जब भारती जनता पार्टी के संगठन के कारकरता के रूप में काम करता था। उस काल से मेरा उनका निकट परिचर रहा। अनेक टीवी डिबेट में काफी बाद विवात संगर्ष करते रहते थे हम लोग। बाद में वो केंद्रिय मंत्री मंदल में थे, यूपी एक में, मैं गुजरात के मुख्यमंत्री के इनाते भी उनके साथ लगाता और संपर्ग में रहता था विकास के कामों को ले करके। और पिछले तीन चार दिन से वे चर्चा में भी थे, उनके स्वास्थलाब के लिए मैं स्वयम भी चिंता करता था, लगाता और जानकारिया लेता रहता था, और मुझे लगता था बहुत ही जल ठीक हो करके वो वापिस बिहार के सेवा में लग जाएंगे। लेकि उनके भीतर एक मन्थन भी चल रहा था, जिन आदर्शों को ले करके चले थे, जिन के साथ चले थे, उनके साथ चलना अब उनके लिए संभव नहीं रहा था, और मन पूरी तरह उस जद्धो जहायद मा था, और तीन-चार दिन पहले उन्होंने अपनी भावना को चिठी लिकर के प्रकट भी कर दिया। लेकिन साथ साथ भीतर अपने एक शेत्र के विकास की भी उतनी ही चिन्ता थी, तो उन्होंने विहार के मुख्यमंत्री जी को अपनी एक विकास के कामों के सुची भेज दी। विहार के लोगों के जिन्ता, विहार के विकास के जिन्ता उस चिठी में प्रगट होती है। मैं नितिश जी से जुरूर आग्रह करूँगा कि रगवंस प्रसाज जी ने अपनी आखरी चिठी में जो भावनाय प्रगट की हैं, उसको परिपूर्ण करने के लिए आप और हम मिलकर के पुरा प्रयास करें, क्योंकि पूरी तरह विकास की ही बाते उन्होंने लिखी थी उसको जुरूर करें, मैं फिर एक बार आज कारकम के प्रारम में ही स्रीमान रगवर्व सी प्रसाज जी से आदर पुर्वक सर्धाजली देता हूं, उनको नमन करता हूं झाल झाल झाल